इस वीडियो में linear equation in one variable exercise 2.2 का सॉल्व एग्जांपल का कंटिन्यूएशन हम करने वाले हैं। अगर आपको इस चैप्टर से रिलेटेड पिछले वीडियोस देखना है, उसके लिए लिंक इस वीडियो के ऊपर होगा या तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। पिछले वीडियो तक एग्जाम्पल 8 तक कर लिया है, इस वीडियो में एग्जाम्पल 9 करने वाले हैं। Example 9, the sum of three consecutive multiple of 11 is 363, find this multiples. अभी Multiple of 11 कैसे फ्रेम करते हैं उसके लिए हम नंबर लाइन देखते हैं। सपोज Multiple of 11 का मतलब वो होता है हर बार एक कोई भी Multiple of 11 लिया, suppose currently Multiple of 11 as 22 consider कर रहे हैं, तो नेक्स्ट Multiple of 11 क्या हो जाएगा, 33। 33 कैसे मिला, 22 में 11 ऐड करके। मतलब Multiple of 11 कैसे बनता है, करंटली हमारे पास जो भी Multiple of 11 है अगला मल्टीपल फाइंड करने के लिए उसमें 11 ऐड करना पड़ेगा, फिर उससे नया Multiple of 11 मिल जाएगा, उससे अगला 11 का मल्टीपल फाइंड करने के लिए क्या करना पड़ेगा, जो नया Multiple of 11 आया उसमें 11 ऐड कर देंगे तो अगला Multiple of 11 मिल जाएगा। अभी इस केस में करंट Multiple of 11 क्या है वो हमें पता ही नहीं है, इसलिए हम current Multiple of 11 as x consider करते हैं। नेक्स्ट Multiple of 11 क्या हो जाएगा, उसमें 11 ऐड करना पड़ेगा एक बार, तो x प्लस 11। अगला मल्टीपल फाइंड करने के लिए उसमें दो बार 11 ऐड करना पड़ेगा, x प्लस 11 प्लस 11। उससे अगला मल्टीपल फाइंड करने के लिए तीन 11 ऐड करना पड़ेगा, तो क्या हो जाएगा, x प्लस 11 प्लस 11 प्लस 11। इस तरीके से हम नेक्स्ट Multiple of 11 फाइंड कर सकते हैं। जो भी हम हमारे पास प्रेजेंट Multiple of 11 रहेगा उसमें 11 ऐड कर देंगे तो अगला Multiple of 11 मिल जाएगा। इस तरीके से कंप्रेस फॉर्म में, मतलब हम उसको उस शॉर्ट फॉर्म में कैसे लिख सकते हैं, x comma x plus eleven comma x plus twenty two comma x plus thirty three and so on, ऐसे वो आगे बढ़ते चला जाएगा। अभी उन्होंने क्वेश्चन में कंडीशन क्या दिया है, तीन Multiple of 11 को ऐड करते हैं तो उसका रिजल्ट क्या मिलता है, 363। उसी तरीके से हमने ये लीनियर इक्वेशन बनाया, तो लीनियर इक्वेशन क्या बन गया है, x plus x plus eleven plus x plus twenty two is equal to three sixty three। सारे लाइक टर्म्स को एक साइड लेके आएंगे। लाइक टर्म्स मतलब जिन वो सारे नंबर जिनके पास सेम वेरिएबल होता है उसको लाइक टर्म्स कहा जाता है, और ऐसे टर्म्स जिसके पास कोई भी वेरिएबल नहीं होता है उसको कांस्टेंट कहा जाता है। यहाँ पे लाइक टर्म्स क्या है, x plus x plus x और 11 प्लस 22, ये दोनों कांस्टेंट हैं क्योंकि उनके पास कोई भी वेरिएबल नहीं है। इस तरीके से x के पहले कोई भी नंबर नहीं है मतलब 1 है। x प्लस x प्लस x क्या हो जाएगा, three x and eleven plus twenty two क्या हो जाएगा, 33, और आर एच एस में 363 ऑलरेडी है। अभी क्या करेंगे, नंबर नंबर को एक साइड करेंगे। इस तरीके से 33 एल एच एस से आर एच एस में जाएगा बाय ट्रांसपोजिशन रूल, तो वो सब्ट्रैक्टेड हो जाएगा। इक्वेशन क्या मिल गया, three x is equal to three sixty three minus thirty three. Twenty two three sixty three से निकालेंगे तो आंसर क्या आ जाएगा, 330। नया equation three x is equal to three thirty. अभी इक्वेशन के एल एच एस पार्ट में देखें, वहाँ पे 3 जो है x के साथ मल्टीप्लाइड है। अगर वो x के साथ मल्टीप्लाइड है बाय ट्रांसपोजिशन रूल वो शिफ्ट करता है from left hand side of the equation to the right hand side of the equation, वो डिवाइडेड हो जाएगा। इसलिए नया इक्वेशन क्या मिल जाएगा, x is equal to three thirty divide by three. अभी इसको कट कर देंगे, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री वन ज़ा थ्री एंड ज़ीरो। तो इस तरीके से x का वैल्यू क्या मिल जाएगा, वन वन ज़ीरो। अगर आपको क्वेश्चन के हिसाब से याद होगा तो हमने x को जो है फर्स्ट मल्टीपल ऑफ इलेवन कंसिडर किया था। तो फर्स्ट मल्टीपल ऑफ इलेवन क्या मिल गया, one one zero. Next multiple of eleven कैसे मिल जाएगा, इस वाले में इलेवन ऐड करके, तो नया मल्टीपल क्या हो जाएगा, वन ट्वेंटी वन। इससे अगला मल्टीपल फाइंड करेंगे, eleven plus eleven that is twenty two add करके, one one zero plus twenty two क्या हो जाएगा, वन थर्टी टू। इस तरीके से हमें थ्री कॉन्जिक्यूटिव मल्टीपल ऑफ इलेवन क्या मिल गया, one one zero comma one twenty one and one thirty two. अभी इस क्वेश्चन को हम दूसरे तरीके से भी सॉल्व कर सकते हैं। क्वेश्चन में थ्री मल्टीपल ऑफ इलेवन लेने के लिए कहा था, इसमें से हमने फर्स्ट मल्टीपल ऑफ इलेवन ऐसे एक्स लिया था। थ्री मल्टीपल्स ही निकालने के लिए बोला है, लेकिन इस वाले केस में हम पहला वाला multiple of eleven as a x नहीं कंसिडर कर रहे हैं, मिडल वाला element as a multiple of eleven consider कर रहे हैं। तीनों में से अगर हमने मिडल वाला element as a multiple of x consider किया है, उसके पहले वाला element as a multiple of eleven क्या हो जाएगा, इलेवन से सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। मिडल वाले के बाद वाला as a multiple of eleven क्या हो जाएगा, x plus eleven. Let the three consecutive multiple of eleven as x minus eleven comma x comma x plus eleven. According to the condition जो उन्होंने क्वेश्चन में दिया है उसके हिसाब से हम क्या लिख सकते हैं, x minus eleven plus x plus x plus eleven is equal to three sixty three. अभी लाइक टर्म्स को एक साथ लिखेंगे, x plus x plus x minus eleven plus eleven is equal to three sixty three. X के आगे कोई भी नंबर नहीं है, मतलब वन है। X plus x plus x क्या हो जाएगा, three x, minus eleven plus eleven cut जाएगा और आर एच एस साइड में थ्री सिक्सटी थ्री बचा है। थ्री जो है वेरिएबल के साथ मल्टीप्लाइड है, वो दूसरे साइड जाएगा तो डिवाइड हो जाएगा according to the transposition rule. Three sixty three को थ्री से डिवाइड करेंगे तो एक्स का वैल्यू क्या मिल जाएगा, वन ट्वेंटी वन। थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स एंड थ्री वन ज़ा थ्री। तो इस तरीके से एक्स का वैल्यू क्या मिल गया, वन ट्वेंटी वन। इस केस में एक्स जो मिला है वो मिडल मल्टीपल ऑफ इलेवन है। उसके पहले वाला मल्टीपल ऑफ इलेवन फाइंड करने के लिए क्या करना पड़ेगा, इलेवन से सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा और उसके बाद वाला मल्टीपल ऑफ इलेवन फाइंड करने के लिए उससे इलेवन ऐड करना पड़ेगा। Therefore one twenty one minus eleven is one one zero, one twenty one, twenty one plus eleven क्या हो जाएगा, वन थर्टी टू। ये आंसर और प्रीवियस वाला आंसर सेम क्वेश्चन के लिए सेम ही आएगा। ये क्वेश्चन हमने बस दूसरे तरीके से सॉल्व किया, लेकिन आंसर सेम ही रहेगा। Example ten, the difference between two whole numbers is sixty six, the ratio of two numbers is two is to five, what are the two numbers. अभी ये क्वेश्चन को सॉल्व करने के पहले हम ये समझ लेते हैं कि रेशियो किसको कहा जाता है। सपोज हम फ्रैक्शन लेते हैं टेन बाई फिफ्टीन। इस फ्रैक्शन को हम ऐसे भी लिख सकते हैं two into five upon three into five. अभी ये फ्रैक्शन को हम ध्यान से देखें तो न्यूमरेटर में भी फाइव है, डिनोमिनेटर में भी फाइव है और वो दोनों कैंसिल हो जाएगा। तो नया रिड्यूस फ्रैक्शन क्या मिलेगा, टू अपॉन थ्री।
अभी ये फ्रैक्शन में न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में जो कॉमन नंबर है वो फाइव है। वो कैंसिल होने के बाद टू अपॉन थ्री में ऐसा कोई भी फर्दर नंबर नहीं है कि जो और कट हो सके। इस तरीके से हम कह सकते हैं रेशियो ऐसा फ्रैक्शन है जो आगे और डिवाइड नहीं हो सकता। अभी हम क्वेश्चन में देखें तो दो होल नंबर का रेशियो क्या दिया, टू इस टू फाइव है, मतलब इसमें कोई नंबर था जो कैंसिल हो गया, इसके वजह से हमें ये रेशियो मिला है टू इस टू फाइव। इसको वापस नंबर बनाने के लिए वो कॉमन मल्टीपल इस रेशियो से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, इसलिए हम कह सकते हैं let the common multiple be x for the ratio two is to five. Note that two x is to five x is same as two is to five, क्योंकि अल्टीमेटली एक्स और एक्स कैंसिल हो जाता है जो बाद में टू इज टू फाइव ही बनता है। अभी कॉमन मल्टीपल की मदद से हम वो दो होल नंबर्स बनाएंगे जो उन्होंने क्वेश्चन में पूछा है। दो होल नंबर्स क्या बन जाएंगे, टू एक्स और फाइव एक्स। इसमें से फाइव एक्स बड़ा होल नंबर रहेगा और टू एक्स छोटा होल नंबर रहेगा। किसी भी नंबर में अगर बड़ा नंबर मल्टीप्लाई करेंगे तो वो और बड़ा नंबर होगा एज़ कंपेयर टू जब हम उसमें छोटा नंबर मल्टीप्लाई करते हैं। फाइव और टू में से फाइव बड़ा है और टू छोटा है। Difference between two whole numbers is sixty six. Difference मतलब क्या होता है, माइनस। अगर हम छोटे नंबर को बड़े नंबर से सब्ट्रैक्ट करेंगे तो रिजल्ट क्या मिलता है, सिक्सटी सिक्स। इस तरीके से according to the condition equation क्या बन जाएगा, five x minus two x is equal to sixty six. Five x और टू एक्स दोनों के पास सेम वेरिएबल है, उनको सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं। Two x subtracted from five x क्या होता है, थ्री एक्स। थ्री वेरिएबल एक्स के साथ मल्टीप्लाइड है, वो दूसरे साइड जाएगा तो डिवाइड हो जाएगा by transposition rule. Therefore x is equal to sixty six upon three, three two जा सिक्स, थ्री टू जा six, x is equal to twenty two. अभी अगर आपको याद होगा तो x हमने किसको कंसिडर किया था, common multiple to the whole numbers. Therefore हम कह सकते हैं कॉमन मल्टीपल क्या मिल गया, ट्वेंटी टू। कॉमन मल्टीपल मिल गया, इसके मदद से हम एक्चुअल होल नंबर्स फाइंड कर सकते हैं। देयरफॉर हम कह सकते हैं larger whole number is equal to five into x which is equal to five into twenty two which is equal to one one zero, and smaller whole number is equal to two x which is equal to two into twenty two which is equal to forty four. अभी हम ये इस आंसर को चेक भी कर सकते हैं, हमें जो मिला हुआ आंसर करेक्ट है या नहीं। जब आप फोर्टी फोर वन वन ज़ीरो से सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आंसर क्या मिलता है, सिक्सटी सिक्स। उन्होंने क्वेश्चन में कंडीशन क्या दिया था, difference between the ratio of two whole numbers is sixty six, तो मतलब हमारा आंसर करेक्ट है। Example eleven, Devashi has a total of rupees five ninety as a currency notes in the denomination of rupees fifty comma rupees twenty comma rupees ten.
The ratio of the number of rupees fifty notes and rupees twenty notes is three is to five. If she has a total of twenty five notes, how many notes of each denomination she has? अभी इस क्वेश्चन में देवश्री के पास टोटल अमाउंट 590 है in the form of currency note. यहाँ पे डोमिनेशन का मतलब है कि कौन कौन सी नोट्स उसके पास है। पचास रुपए की नोट है, बीस रुपए की नोट है और दस रुपए की नोट है। अभी उसके पास टोटल नोट्स कितने हैं? ट्वेंटी फाइव। पचास रुपये और बीस रुपये की नोट्स जो है वो रेशियो के फॉर्म में दिए हैं और दस रुपये के नोट्स के लिए हिंट दिया है। पचास रुपये और बीस रुपये का नोट जो है वो रेशियो के फॉर्म में दिया है, तो उन दोनों में कॉमन मल्टीपल है। Let the common multiple be x. इस तरीके से पचास रुपये का नोट क्या हो जाएगा? थ्री एक्स और बीस रुपये का नोट्स क्या हो जाएगा? Five x. Let the number of rupees fifty notes and rupees twenty notes be three x and five x respectively. अभी क्वेश्चन में उन्होंने बोला है कि टोटल नंबर ऑफ नोट्स कितने हैं? ट्वेंटी फाइव। तो दस रुपये के नोट्स क्या हो जाएंगे? पचास रुपये के कितने नोट्स हैं और बीस रुपये के कितने नोट्स हैं वो पता है, और टोटल नोट्स कितना है वो भी पता है। तीनों के नोट्स के बारे में दिया है। अगर हमने टोटल नोट्स में से पचास रुपये के नोट्स और बीस रुपये के नोट्स निकाल दिए तो क्या मिल जाएगा? दस रुपये के नोट्स। इसी तरीके से हमने क्या स्टेटमेंट लिखा है? Twenty five minus bracket of three x plus five x. इस तरीके से three x plus five x क्या हो जाएगा? Eight x. Number of rupees ten notes क्या मिल गया? Twenty five minus eight x. अभी तक हमने ये पता किया है कि हमारे पास पचास रुपए के कितने नोट्स हैं, बीस रुपए के कितने नोट्स हैं और दस रुपए के कितने नोट्स हैं, लेकिन हमने उसको पैसे में कन्वर्ट नहीं किया है। मतलब क्या है, सपोज अगर मेरे पास दस रुपए के दो नोट्स हैं तो मेरे पास टोटल अमाउंट कितना है? रुपीज़ ट्वेंटी। इसी तरीके से हम ये सारे नोट्स को पैसे में कन्वर्ट करेंगे। हम क्या कह सकते हैं, amount from rupees fifty notes क्या हो जाएगा? Three x into fifty which is equal to rupees one fifty x in the form of rupees. From rupees 20 notes, 5x into 20 is equal to rupees 100x. From rupees 10 notes क्या हो जाएगा? 25 minus 8x into 10. 10 जो है होल ब्रैकेट के बाहर है। इस तरीके से 10 जब मल्टीप्लाई होगा वो दोनों टर्म्स के साथ मल्टीप्लाई होगा, तो वो क्या हो जाएगा? 25 into 10 250 minus 8x into 10 80x. Question में उन्होंने कंडीशन क्या दे के रखा है? ये सारे पैसे मिला के पचास रुपए के नोट्स, बीस रुपए के नोट और दस रुपए के नोट, देवशी के पास कितने टोटल पैसे हैं? फाइव नाइन्टी। तो इसी तरीके से हमने इक्वेशन लिखा है one fifty x plus hundred x plus two fifty minus eighty x is equal to five ninety. इसमें थ्री लाइक टर्म्स है, one fifty x plus hundred x minus eighty x. One fifty x plus hundred x क्या हो जाएगा? Two fifty minus eighty x. अभी plus two fifty L H S side में है, वो आर एच एस साइड में जाएगा तो क्या हो जाएगा? Minus two fifty. Two fifty x minus eighty x is equal to five ninety minus two fifty. अगर एटी एक्स को टू फिफ्टी एक्स से निकालेंगे तो क्या मिलेगा? One seventy x.
और आर एच एस साइड में 250 को सब्ट्रैक्ट किया 590 से क्या मिल जाएगा? 340। 170 वेरिएबल के साथ मल्टीप्लाइड है, दूसरे साइड जाएगा तो डिवाइड हो जाएगा according to the transposition rule. Therefore zero zero cut जाएगा, सेवनटीन वन जा सेवनटीन, सेवनटीन टू जा थर्टी फोर। इस तरीके से वेरिएबल एक्स का वैल्यू क्या मिल गया? टू। अगर आपको याद होगा एक्स हमने क्या कंसिडर किया था? Common multiple of the ratio, और रेशियो किसके लिए था? रुपीज़ फिफ्टी नोट्स और रुपीज़ ट्वेंटी नोट्स के लिए। Number of rupees fifty notes she has क्या हो जाएगा? थ्री एक्स, और एक्स का वैल्यू हमें क्या मिला? टू। तो इस तरीके से एक्स के जहाँ पे हम टू सब्सिट्यूट करेंगे, थ्री टू जा six. Number of rupees twenty notes क्या हो जाएगा? Five into two which is equal to ten. Number of rupees ten notes क्या हो जाएगा? अगर हम सिक्सटीन को ट्वेंटी फाइव से सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या मिल जाएगा? नाइन। इस तरीके से हम कह सकते हैं देवशी के पास पचास रुपये के छः नोट्स है, बीस रुपये के दस नोट्स है और दस रुपये के नौ नोट्स हैं। अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट है आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। इस चैप्टर से रिलेटेड और भी वीडियो आने वाले हैं। अगर आप किसी और टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं उसके लिए आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।